दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मेरे कई दोस्त आप में से ऐसे होंगे जिनकी कोरोना की वजह से यहाँ पर जॉब जा चुकी है और उनकी उनके पास फ़िलहाल कोई भी जॉब नहीं है और वो घर पर हैं। तो इसको देखते हुए सरकार की ओर से यहाँ पर एक स्कीम चलाई जा रही है जो कि यहाँ पर atal bimita vyakti kalyan yojna, जिसमें कि जिन लोगों की नौकरी जा चुकी है उनको यहाँ पर बेरोजगारी भत्ता दिया जा रहा है नब्बे दिन, यानी कि तीन महीने के लिए। तो यहाँ पर मेरे जितने दोस्त ऐसे हैं जिनका यहाँ पर ESIC, जो ESIC मेंबर है या फिर उनका इसी की यहाँ पर रजिस्ट्रेशन है, तो उन लोगों को ये बेनिफिट दिया जा रहा है। अब यहाँ पर अप्लाई कैसे करना है ये सारी जानकारी आज मैं आपको देने वाला हूँ इस पूरी वीडियो में। तो आपको मैं बताऊंगा कि कैसे आपने इसको अप्लाई करना है और अप्लाई करने के बाद जब आपने सारे डॉक्यूमेंट इसमें सबमिट कर लेते हैं और यहाँ पर अपना फॉर्म भर लेते हैं, तो अगर आप वैलिड पाए जाते हैं तो यहाँ पर आपको तीन महीने का बेरोजगारी भत्ता दिया जाता है। अब साथ में मेरे कुछ दोस्तों का सवाल था कि जो बेरोजगारी भत्ता दिया जा रहा है वो कितना है, कि उनकी Sallary पूरी मिलेगी, कितनी मिलेगी। तो आपको बता दूं कि आपकी Sallary जितनी थी उसका 50% यहाँ पर आपको बेरोजगारी भत्ता दिया जा रहा है। तो आज मैं आपको बताऊंगा बिल्कुल सही तरीके किस तरीके से आपने यहाँ पर फॉर्म को फिल करना है और यहाँ पर अपना पंजीकरण करना है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। चैनल पर नहीं है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही अगर इसकी ज़रूरत किसी आपके किसी दोस्त को है तो उसे भी आप शेयर कर लीजिए ताकि वो भी इसको यहाँ पर अप्लाई कर सके। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपने कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है और ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपने यहाँ पर लिखना है ESIC। ESIC लिखने के बाद आपके सामने यहाँ पर एक वेबसाइट ओपन हो जाती है जो कि है ESIC dot N I C dot in. तो हम इस वेबसाइट को ओपन कर लेते हैं। तो जैसे ही आप इस वेबसाइट को ओपन करते हैं आपके सामने यहाँ पर जो मेन पेज है वो ओपन हो जाता है। अब आपने क्या करना है, सिंपली यहाँ पर एक बार सर्विस में क्लिक कर लेना है और सर्विस में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन है एम्प्लॉयज़। जैसे ही आप एम्प्लॉयज़ में क्लिक करेंगे, देखिए आपके सामने यहाँ पर आ चुका है atal bimita vyakti kalyan yojna। तो आपने सिंपली इसको ओपन कर लेना है। अब जैसे ही आप इसको ओपन कर लेते हैं तो यहाँ पर इसकी जो टर्म्स एंड कंडीशंस हैं वो आपके सामने यहाँ पर ओपन हो जाती हैं। तो एक बार आपने क्या करना है, इसको अच्छे से पढ़ लेना है और आपने ये देख लेना है कि आप इसकी जो ये स्कीम है आप इसके लिए एलिजिबल हैं या नहीं। तो जब आप इसको पढ़ लेते हैं, अगर आपको कोई भी कन्फ्यूजन होता तो यहाँ पर आपको दिया गया टोल फ्री नंबर, तो आप यहाँ पर कॉल करके इनसे बात कर सकते हैं और यहाँ से आपको बहुत ही अच्छा रिस्पांस दिया जाता है। तो जब आप सारी डिटेल को भर लेते हैं तो अब मैं आपको बताऊंगा कि आपने यहाँ पर अप्लाई कैसे करना है। तो अप्लाई करने के लिए सिंपली आपने क्या करना है, दोबारा चले जाना है अपने गूगल के पेज में और यहाँ पर आपने कर लेना है ESIC।
एम्प्लॉयमेंट पोर्टल। जी हाँ, यहाँ पर आपने करना है ESIC एम्प्लॉयमेंट पोर्टल। तो गूगल में जैसे ही आप इसे सर्च करेंगे आपके सामने देखिए यहाँ पर ऑप्शन दे देता है एम्प्लॉयमेंट पोर्टल लॉगिन। तो सिंपली हम इसमें क्लिक कर लेंगे। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं यहाँ पर आपको देता है यूज़र लॉगिन और यहाँ पर दिया गया है यूज़र नेम और कैप्चा। अब आप कह रहे होंगे कि यहाँ पर जो यूज़र नेम है वो मैं क्या डालूं। तो दोस्तों आपको बता दूं यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है your user name is your ESIC insurance number, यानी कि जो आपका ESIC नंबर है वही यहाँ पर आपका यूज़र नेम है। तो हम क्या करेंगे, अपने ESIC नंबर को यहाँ पर एज अ नेम यूज़ कर लेते हैं। तो चलिए मैं डाल लेता हूँ यहाँ पर ESIC नंबर और उसके बाद आप यहाँ पर एंटर कर लेते हैं कैप्चा। कैप्चा एंटर करने के बाद आप सिंपली यहाँ पर कर लेते हैं लॉगिन। तो जैसे ही आप लॉगिन करते हैं आपकी यहाँ पर जो डिटेल है वो डिटेल सारी ओपन हो जाती है। तो आपने क्या करना है, यहाँ पर अपनी डिटेल को अच्छे से एक बार चेक कर लेना है। ये करने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन देता है क्लेम क्रिएशन। तो हमने क्या करना है, यहाँ पर क्लेम क्रिएशन करना है। तो सिंपली हम इस पर क्लिक कर लेते हैं। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पर नया पेज ओपन हो जाता है। अब देखिए यहाँ पर आपको साफ-साफ लिखा हुआ दिख रहा है you have already applied for A B V K Y claim for ninety days, यानी कि मैं यहाँ पर ए बी वी के वाई के लिए पहले ही क्लेम कर चुका हूँ और यहाँ पर जो मेरा क्लेम है वो अंडर प्रोसेस है। तो मैंने यहाँ पर अप्लाई कैसे किया ये मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले जैसे देखिए यहाँ पर आपका इंश्योरेंस नंबर आ चुका है, आपका नेम आपको दिख रहा है, आपकी डेट ऑफ बर्थ आपको दिख रही है और यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर भी एंटर्ड है और साथ ही अकाउंट नंबर भी है। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर अपना जो क्लेम पीरियड डेट है उसको एंटर करना है। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आपको यहाँ पर 90 दिन का जो है क्लेम मिल रहा है, तो आप यहाँ पर 90 दिन के हिसाब से डेट डाल लीजिए। अब जैसे देखिए मैंने यहाँ पर डेट डाली कि एक सात दो हज़ार बीस से तीस नौ दो हज़ार बीस, यानी कि मैंने यहाँ पर 3 महीने का जो है पीरियड दिया हुआ है। आप भी उसी तरीके से यहाँ पर 3 महीने का पीरियड दे सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर कर लीजिए, मान लीजिए मैं यहाँ पर कर लेता हूँ जून, 1 जून से कर लेता हूँ 3 महीने, यानी कि जून, जुलाई, अगस्त। तो जैसे आपने अगस्त तक करना है तो आप क्या करेंगे, अगस्त की यहाँ पर लास्ट डेट डाल लेंगे इस तरीके से। तो ये आपका हो जाता है 3 महीने का पीरियड। तो आप यहाँ पर अपने हिसाब से जब आपकी जॉब छोटी हुई थी उस हिसाब से यहाँ पर आप 3 महीने का क्या करेंगे, गैप डाल देंगे। ये डालने के बाद आपके सामने यहाँ पर एक ऑप्शन है जो कि है यहाँ पर ऐड अपलोड बैंक डिटेल, तो आपने यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पर जो आपकी चेकबुक है उसको कैंसिल करके उसको यहाँ पर स्वप्रमाणित करके यानी कि सेल्फ अटेस्ट करके यहाँ पर उसको अपलोड कर लेना है। अगर आपके पास चेकबुक नहीं है तो जो आपकी पासबुक है, पासबुक का जो फ्रंट पेज होता है जिसमें अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड सारी डिटेल होती है, उसकी फ़ोटो लेनी है, उसका प्रिंट निकालना है, सेल्फ अटेस्ट करना है और यहाँ पर उसको सिंपली अपलोड कर लेना है। अब इसको अपलोड करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देता है अपलोड ए बी वन फॉर्म। तो ये ए बी वन फॉर्म क्या है, सबसे पहले आपने इस फॉर्म को यहाँ पर से डाउनलोड कर लेना है जहाँ पर लिखा हुआ है क्लिक here to print. तो मैं आपको यहाँ पर क्लिक करके दिखाता हूँ कि ये कौन सा पेज है। तो हमने क्या करना है, उस पेज को यहाँ पर डाउनलोड कर लेना है। तो देखिए ये डाउनलोड हो चुका है और इस पेज को हमने डाउनलोड करके इसको फिल करना है। तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर आपकी सारी डिटेल आपको देखने को मिल जाती है और हम पेज को नीचे यहाँ पर ट्रैक करते हैं। तो आपने यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर जो क्लेम कर रहा है उसके यहाँ पर जो सिग्नेचर है वो होंगे या फिर उसका जो थंब इंप्रेशन है उसे यहाँ पर लगा लेना है। उसके बाद यहाँ पर आप डाल लेंगे जो क्लेम कर रहा है उसका परमानेंट एड्रेस और उसके बाद यहाँ पर आ जाएगा आपका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी। तो आपने क्या करना है, इस सारी डिटेल को यहाँ पर फिल कर लेना है, अपने सिग्नेचर करके अपने सारे डिटेल फिल करके आपने क्या करना है, इसको यहाँ पर फिल कर लेना है। यहाँ पे जहाँ पर लिखा हुआ है अपलोड ए वी फॉर्म। तो मैं यहाँ पर इसको पहले अपलोड कर चुका हूँ क्योंकि आप जानते हैं मैं क्लेम कर चुका हूँ। तो सिंपली यहाँ पर आपको देगा अपलोड का ऑप्शन। अब यहाँ पर मेरे को दे रहा है व्यू का ऑप्शन क्योंकि मैं यहाँ पर अपलोड कर चुका हूँ। तो जैसे ही आप यहाँ पर अपलोड कर लेते हैं तो आपका भी सेम यहाँ पर व्यू ए वी फॉर्म दिखाई देगा। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पर अपलोड कर लेना है अपना आधार। हाँ, तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर अपने आधार की फ़ोटो लेंगे और आपको देगा अपलोड का ऑप्शन। तो सिंपली आप उसे यहाँ पर अपलोड कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपसे कहता है अपलोड बैंक डॉक्यूमेंट। तो यहाँ पर भी आप अपनी जो चेकबुक है उसकी फ़ोटो डाल सकते हैं या फिर आपकी जो पासबुक है उसकी फ़ोटो डाल सकते हैं। तो जब आप ये सारी डिटेल यहाँ पर फिल कर लेते हैं, बस आपको इन्हीं चीज़ों को यहाँ पर फिल करना है, ज़्यादा आपसे यहाँ पर कुछ भी नहीं मांगा जाता है। जब आप इन सारी डिटेल को यहाँ पर भर लेते हैं तो आपने उसके बाद सिंपली यहाँ पर क्या कर लेना है, पेज को सबमिट कर लेना है। तो जब आपका पेज यहाँ पर सबमिट हो जाता है तो उसके बाद आपको यहाँ पर 30 दिन का टाइम दिया जाता है और 30 दिन के अंदर अगर आपके डॉक्यूमेंट सही पाए जाते हैं, आपकी डिटेल्स सही पाई जाती है, तो उसके बाद आपको यहाँ पर 3 महीने का जो है आपको सहायता दी जाती है। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की छोटी सी वीडियो। अगर आपको लगता है कि वीडियो अच्छी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और हाँ, अगर आपके कोई दोस्त हैं जिनको भी इसकी ज़रूरत है तो प्लीज़ उनको भी आप ये शेयर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।